आज मैं आप लोगों के लिए लेकर के आई हूँ सर्दियों के स्पेशल नाश्ता, जिसे शायद आप बनाकर नहीं खाए होंगे। और इस नाश्ता की खास बात, ना तो आपको इसमें एक भी बूंद तेल डालना पड़ेगा और ना ही इसमें किसी चीज़ को भिगोना है। ये नाश्ता बहुत ही आसानी से बहुत ही जल्दी बन जाता है और ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी है। नमस्ते दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pak Vidhi में। तो चलिए आज की बहुत ही मज़ेदार नाश्ता बनाना शुरू करती हूँ। इस नाश्ता को बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया है पालक। पालक को हम दो तीन बार अच्छे से साफ पानी से धोकर रख लिए हैं। तो आप जब भी कोई सब्जी या साग काटे तो पहले उसे अच्छे से धो ले ताकि उसे धोने और काटने दोनों में आसानी रहे। तो चलिए अब पालक को मैं मोटा वाला डंठल हटा दिए हैं। अब पालक का अच्छे से बंच बना लेंगे ताकि जब इसे रख कर काटेंगे तो इसे काटने में आसानी हो। तो मैं यहाँ पर सारे पालक को काट लिए हैं। अब एक कटोरी लेंगे और कटोरी में सारे पालक डाल लेंगे। तो मैं यहाँ पर एक कटोरी पालक काट कर ले रही हूँ। अब एक मिक्सचर जार लेंगे और जार में सारा पालक डाल देंगे। पालक डालने के बाद इसमें डाल रही हूँ एक कटोरी सूजी। आप इसमें कोई भी मोटी या बारीक सूजी ले सकते हैं क्योंकि हम इसे ग्राइंड ही करने वाले हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ खूब सारा हरा धनिया। तो हरा धनिया का खुशबू बहुत ही अच्छा लगता है और इसका स्वाद भी नाश्ते में बहुत ही बढ़िया लगता है। तो आप इसमें हरा धनिया ज़रूर से डालें। साथ ही में मैं डाल रही हूँ इसमें दो तीन हरी मिर्च, दो टुकड़ा अदरक का। अगर आपके पास दही हो तो आप इसमें दही भी डाल सकते हैं। अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे और इसका ढक्कन लगाकर इसे बढ़िया से पीस लेंगे। तो मैं इसमें पूरा पानी आधा कटोरी डाली थी। तो देखिए कितना बढ़िया हमारा बैटर बनकर तैयार हुआ है। अब इसे किसी कटोरे में निकाल लेंगे। तो ये देखिए कितना बढ़िया हमारा लाजवाब बैटर बनकर तैयार हुआ है। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ स्वाद अनुसार नमक और एक पैकेट इनो। इनो के जगह आप खाने वाला सोडा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इनो डालने से ये होगा हमारा dosa है जो एकदम जालीदार बनेगा। अब इसको चम्मच से या बिस्गर से अच्छे से हल्के हल्के हाथों से मिला देंगे। तो इनो डालने के बाद हम इसको रखेंगे नहीं, फटाफट चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं। तो गैस पर एक तवा रखेंगे और तवा को मीडियम फ्लेम पर हल्का गर्म करेंगे। तो हमें इसके लिए हाई फ्लेम पर तवा गर्म करने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस तवा हल्का गर्म होना चाहिए। अब इसके ऊपर बैटर डाल देंगे और इसको इस तरह से फैला देंगे।
तो इसको सभी तरफ शेप में ही अच्छे से फैला देंगे। अब इसको एक दो मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर ऐसे ही छोड़ देंगे। तो इसको बिल्कुल भी टच नहीं करेंगे। तो देखिए कितना बढ़िया हमारा जालीदार dosa बनकर तैयार हुआ है। अब इसको निकाल लेंगे। अब इसी तरह से तवा के ऊपर बैटर डालेंगे। तो इसके ऊपर ज़्यादा भी नहीं तो मीडियम में ही बैटर डालेंगे। तो इस पर एक करछी बैटर डाल देंगे। डालने के बाद इसको इस तरह से कटोरी से हल्के हल्के हाथों से फैलाएंगे। तो इसको इसी तरह से शेप में ही फैलाएंगे। तो बिल्कुल इस तरह से। तो इसको ज़्यादा बड़ा भी नहीं करेंगे, इसे मीडियम में ही रखेंगे। अब इसको ढक देंगे। इसे ढक कर एक से दो मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। अब इसका ढक्कन हटाएंगे। तो ये देखिए कितना बढ़िया इसके ऊपर जाली बना है। तो आपको इसे बनाने में ना तो ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा और ना ही ज़्यादा टाइम देना पड़ेगा। तो चलिए मैं आप लोगों को इसे अंदर से भी दिखाती हूँ, ये कितना बढ़िया पककर तैयार हुआ है। अब इसको निकाल लेंगे। तो इसे निकाल कर भी इसी प्लेट में रख लेंगे। तो चलिए मैं आप लोगों को एक और बनाकर दिखाती हूँ। तो इस तरह से तवा के ऊपर आधा कटोरी बैटर डाल देंगे। डालने के बाद इसको हल्के हल्के हाथों से सभी तरफ फैलाएंगे। तो शेप का ध्यान रखते हुए इसको सभी तरफ बराबर से फैलाएंगे और इसको मीडियम में फैलाएंगे। अब इसको ढक देंगे। इसे ढककर एक से दो मिनट तक पकाएंगे। तो देखिए कितना बढ़िया इसका जाली बनकर तैयार हुआ है। अब इसको सभी तरफ इस तरह से करछी से छुड़ा देंगे। तो इसको ज़बरदस्ती नहीं छुड़ाएंगे, अगर छूटे तभी आप इसको अलग करें। तो देखिए ये कितना बढ़िया अंदर से भी पककर तैयार हुआ है। तो ये दो से तीन मिनट में ही अच्छे से पक जाता है। अब इसको निकाल लेंगे। तो मैं यहाँ पर तीन dosa बना लिए हैं। तो चलिए मैं आप लोगों को एक और लास्ट का बनाकर दिखाती हूँ। तो इस तरह से तवा के सेंटर में आधा कटोरी बैटर डालेंगे और इस बैटर को हल्के हल्के हाथों से चारों तरफ फैलाएंगे। तो शेप का ध्यान रखते हुए इसको सभी तरफ बढ़िया से फैलाएंगे। तो देखिए बिल्कुल इस तरह से। अब इसको एक से दो मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। तो देखिए ये कितना बढ़िया एकदम जालीदार dosa बनकर तैयार होता है। तो दोस्तों ये नाश्ता जितना हेल्दी है उससे भी ज़्यादा ये खाने में स्वादिष्ट लगता है। और इस नाश्ता को हमने पालक और सूजी से बनाकर तैयार किए हैं। तो बाकी के सारे डोसे इसी तरह से बनाकर तैयार कर लेंगे। तो लीजिए दोस्तों, आज का हमारा बहुत ही स्वादिष्ट टेस्टी Palak Sponge Dosa बनकर तैयार है। आप इस dosa को अपने मनपसंद चटनी के साथ या धनिया की चटनी के साथ खाइए, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा और ये dosa बहुत ही मुलायम बनकर तैयार हुआ है।